नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel chiniya classes पर। तो आज अपने पढ़ेंगे stse exam 2022 के लिए lct paper के अंतर्गत मुहावरे, और आज का अपना पार्ट फर्स्ट रहेगा और हिंदी की जो क्लास है वो भी फर्स्ट रहने वाली है। जैसे कि हमने कहा था कि मेट पेपर के साथ साथ हम lct के लिए आ, जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं जैसे कि मुहावरे हो गए, लोकोक्तियाँ हो गई, विलोम शब्द हो गए, पर्यायवाची शब्द हो गए, या इसके अलावा अन्य जो महत्वपूर्ण आ, एक दो प्रश्न एग्जाम में इससे संबंधित पूछे जाते हैं उनके लिए अलग अलग क्लासें आपको उपलब्ध करवाते रहेंगे। एक और जहां हमारी आ, मेट परीक्षा के लिए, चाहे वो कक्षा 10 के लिए और चाहे कक्षा 12 के लिए, वो क्लासें हमारी चल रही है, जिसके अंतर्गत एक टॉपिक अपने ऑलरेडी कंप्लीट कर चुके हैं, दिशा परीक्षण वाला। तो यदि आप चैनल पे नए पधार रहे हो तो एक बार आ, हमारे चैनल की प्लेलिस्ट पे जाइए और वो सब वीडियो अवश्य रूप से देख लें और आगे से कंटिन्यू हमसे जुड़े रहें। रोजाना आपको हमारे चैनल पे क्लासेज है वो मिलती रहती है। इसके अलावा आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप chiniya classes को ज्वाइन कर लीजिए और इसके अलावा एक स्पेसिफिक चैनल टेलीग्राम चैनल हमने बना रखा है stse exam 2022 JP sir के नाम से, तो उसको भी ज्वाइन कर ले। वहाँ पे आपको आ, जो परीक्षा संबंधी उपयोगी जो सामग्री है जैसे कि पीडीएफ होगी, पुराने पेपर है वो भी उपलब्ध करवाए जाते हैं और जो प्रश्न प्रैक्टिस के लिए हम देते हैं वो भी आपको टेलीग्राम पे उपलब्ध करवाए जाते हैं। तो दोनों के लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाए। इसके अलावा प्लेलिस्ट जो stse 2022 के नाम से वो भी बनी हुई है, उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। तो एक बार वो सब चीज़ें अवश्य रूप से देख रहे हैं। तो शुरू करते हैं आज की अपनी क्लास। तो आज अपने लगभग पचास से पचास के राउंड मुहावरे अपने देखने वाले हैं। तो देखिए फर्स्ट अपने पास अपना उल्लू सीधा करना, कुछ तो बहुत ही सिंपल है जो अक्सर आप यूज भी करते हो और आपने आप पढ़ भी रखा है और आपको याद भी है। कुछ चीज़ें थोड़े बहुत मुहावरे ऐसे हैं जो आपको थोड़ा सा ध्यान दे के देखना है तो आपको साथ के साथ याद हो जाएंगे। तो देखिए पहला है अपना उल्लू सीधा करना, बहुत ही सिंपल है। अपना स्वार्थ है वो निकालना, उसके लिए अक्सर अपने बोल देते हैं कि ये तो अपना उल्लू है वो सीधा कर रहा है। अपनी खिचड़ी अलग ही पकाना, आ, सबसे अलग रहना, ये भी अक्सर अपने यूज़ करते हैं। अपने मुँह मियाँ मिट्ठू बनना, यानी कि खुद की प्रशंसा खुद ही करना। अपने पाँव पर कुल्हाड़ी मारना, खुद का नुकसान करना, समय का नुकसान करना। अपने पैरों पर खड़ा होना, तो आत्मनिर्भर, यानी कि अपने कह देते हैं कि जब तू कमाना लग जाएगा तो उस कंडीशन को अपने कह देते हैं कि ये अब आत्मनिर्भर हो गया, खुद के पैरों पर खुद खड़ा हो गया है। अक्कल पर पत्थर पड़ना, बुद्धि भ्रष्ट होना, अक्कल के पीछे लठ लिए फिरना, मूर्खता प्रदर्शित करना। अगला है अंगूठा दिखाना, कोई वस्तु देने या काम करने से इनकार कर देना, अक्सर आप भी यूज करते होंगे, अंगूठा दिखा दिया यानी कि आपको ये काम नहीं करना। अंधे की लकड़ी होना, एकमात्र सहारा होना। अच्छे दिन आना यानी कि भाग्य खुलना। अंग अंग फूले न समाना, बहुत ज़्यादा खुशी होना। और अंगारों पर पैर रखना, साहसपूर्वक खतरे में उतरना। इसके अलावा अगला मुहावरा है आंख का तारा होना, बहुत ही प्यारा, अत्यंत प्यारा। आंखें बिछाना, अत्यंत प्रेम पूर्वक स्वागत करना, वेलकम करना। तो ये बहुत ही सिंपल से मुहावरे हैं, इनमें से एग्जाम में अक्सर पूछे जाते हैं। फिर अपने बात करें आगे, आगे अपने पास आंखें खुलना, वास्तविकता का बोध होना, आंखों से गिरना, आदर सत्कार है वो कम हो जाना, यानी कि कोई ऐसा कोई व्यक्ति काम कर दे उसके बाद में आप आ, ये बोल देते हो कि ये तो मेरी आंखों से गिर चुका है, यानी कि अब उसके लिए जो सम्मान था वो नहीं रहा। आंखों में धूल झोंकना, धोखा देना, आंखें दिखाना, क्रोध करना या डराना, आटे दाल का भाव मालूम होना, बड़ी कठिनाई में पड़ना, आग बबूला होना, बहुत गुस्सा होना, आग से खेलना, जानबूझकर मुसीबत मोल लेना, आग में घी डालना, क्रोध भड़काना, यानी कि जब अपने आग में घी डालते हैं तो आग क्या हो जाती है, लपटें और बड़ी हो जाती है। इसी प्रकार क्रोध को और भड़काना, यानी कि कोई झगड़ा हो रहा है बीच में जाके कुछ आप उल्टी सीधी बात करते हो जिससे और ज़्यादा क्रोध है वो या मैटर बिगड़ सकता है या बिगड़ जाता है, तो उसी को बोलते हैं आग में घी डालना। आंच न आने देना, यानी कि हानि या कष्ट न होने देना। आड़े हाथ लेना, खरी खोटी सुनाना, आना काना करना, टोल मटोल, यानी कि आप आपको कोई काम बोल रहा है और आप बीच में अपनी कोई बातें बीच में घुसोड़ रहे हो, इसका मतलब आप उस चीज़ को चाहते हो कि वो इधर उधर हो जाए और आपको वो चीज़ ना करनी पड़े। आंचल पसारना, याचना करना, भीख मांगना, ठीक है ना। और उसके बाद में आस्तीन का सांप होना, कपट्टी मित्र, आकाश के तारे तोड़ना, असंभव कार्य करना, आसमान से बातें करना, बहुत ऊंचे होना, और आकाश सिर पर उठाना, बहुत ज़्यादा शोर, यानी कि अक्सर ये क्लास में जब बच्चे शोर करते हैं तो इस मुहावरे का यूज है वो टीचर के द्वारा किया जाता है। आकाश पताल एक करना, कठिन प्रयत्न करना, आंख का कांटा होना, बुरा लगना, बहुत ही ज़्यादा चुभना, आंसू पीकर रह जाना, भीतर ही भीतर दुखी होना, यानी किसी को कोई चीज़ बात बताए ना और अंदर ही अंदर घुटन, आठ आठ आंसू गिराना, पश्चाताप करना, इधर उधर की हाँकना, बेमतलब की बातें करना, फालतू बात करना, इतनी सिरी होना, समाप्त होना। ये तो आपने मैथ के अंदर यूज किया होगा, क्वेश्चन कंप्लीट होने के बाद में कोई चीज़ आपने प्रूफ कर दी और लास्ट में लिखते हो इतनी सिरी, तो इस प्रकार से इतनी सिरी का मतलब होता है समाप्त होना। एक हाथ लेना और उस हाथ देना, यानी कि हिसाब किताब है वो साफ साफ रखना या बराबर रखना। ईद का चांद होना, बहुत दिनों बाद दिखाई देना। ईंट से ईंट बजाना, यानी कि नष्ट कर देना, तबाह कर देना। इसी प्रकार आगे है ईंट का जवाब पत्थर से देना, कड़ाई से पेश आना, आंसू आंसू पोंछना, सांत्वना देना या ढांढस बंधाना, आंखें ततेरना, क्रोध से देखना, आकाश टूट पड़ना, विपत्ति आ जानी, अचानक से कोई मुसीबत आ जाना, आग लगने पर कुआं खोदना, यानी कि ऐन मौके पर उपाय करना, उंगली उठाना, निंदा करना, लांछन लगाना, उन्नीस बीस का फर्क होना, यानी कि मामूली सा फर्क, अपने बोलते थे ये तो थोड़ा सा फर्क है या उन्नीस बीस का फर्क है। उल्टी गंगा बहाना, प्रचलन के विपरीत कार्य करना, उड़ती चिड़िया पहचानना, बहुत अनुभवी होना, उल्लू बनाना, मूर्ख बनाना। और उसके बाद में अगला है उंगली पर नचाना, यानी कि बस में कर लेना, यानी कि जैसे कोई आपको कहे केवल आप उसी प्रकार से आप कर रहे हो तो इसका मतलब उंगली पे नचाना, ये अपने बोल देते हैं। और अपना उल्लू सीधा करना या उल्लू सीधे करना, अपना स्वार्थ है वो पूरा करना या अपना स्वार्थ देखना किसी चीज़ में। तो ये थे आज के अपने महत्वपूर्ण मुहावरे। इसी प्रकार के एग्जाम में आपसे पूछे जाएंगे या पूछे जाते हैं। तो कक्षा 10 के लिए और कक्षा 12 के लिए दोनों जो LCT का एग्ज़ाम होता है उसमें दो दो या एक एक मुहावरे वो पूछे जाते हैं। तो आप कंटिन्यू हमसे जुड़े रहें, आपको इसी प्रकार क्लासेस है वो मिलती रहेगी। आप क्लास में इस प्रकार के मुहावरे या जो भी चीज़ें अपने पढ़ेंगे एक दो बार आपको साथ के साथ क्लास को देखना आराम से। उसके बाद आपको पीडीएफ भी हम जो टेलीग्राम ग्रुप है जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी मिल जाएगा आपको, वहाँ से ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे भी उपलब्ध करवा दें। तो एक दो बार आप वहाँ से देख लें। उसके बाद में हम कोशिश करेंगे कि टॉपिक पूरा होने के बाद में या वीक में एक टेस्ट भी हम आपको वहाँ पे उपलब्ध करवाएँ, तो वो भी साथ के साथ करोगे तो आपकी तैयारी बहुत अच्छे से हो जाएगी। तो आप अवश्य रूप से वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और क्लास कैसी लगी एक कमेंट करके अवश्य रूप से बताएं, ताकि हमारा भी मोटिवेशन बना रहे और हम भी इसी प्रकार की क्लासें उपलब्ध आपको करवाते रहें। तो मिलेंगे अब नई वीडियो में और नए टॉपिक के साथ, तब तक धन्यवाद।